Good evening everyone, a very good evening to all of you बच्चों। We are back with the learn engineering lecture number 42 और आज मैं बात करने वाला हूं smart grid के बारे में। मेरे से पिछले कुछ टाइम में काफी बच्चों ने ये क्वेरी किया कि सर smart grid के बारे में थोड़ा सा बात करो ना, सर थोड़ा सा हम लोगों को गाइड करो ना, smart grid क्या होता है, कैसे होता है। तो वही चीज हम लोग करने वाले हैं आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो मैं आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन देने वाला हूं जिससे आपका दिमाग थोड़ा सा खुलेगा, what is smart grid all about. तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों आज की journey. Let me start by introducing myself. My name is Ankit Goyal. I got AIR 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded gold medal by the President of India himself in the year 2013 when I graduated from IIT. Till date, I have trained more than 2 lakh students in GATE and ESE, and currently I am working as a director at Unacademy for GATE department. अब मेरे बारे में ये सारी बातें बहुत से बच्चे जानते हैं, लेकिन बच्चों मैं कहता हूं सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है। सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये जो हमारी Unacademy टीम है, ये जो हमारी Kreatryx टीम है, they work really really hard in order to make sure कि आप लोगों तक बेस्ट कंटेंट पहुंचे, आप लोगों तक बेस्ट इनिशिएटिव्स पहुंचे और आप लोगों की जो नॉलेज है ना वो एवर इंक्रीजिंग हो जाए। तो बेटा इसी के लिए हम लोग इतने सारे इनिशिएटिव लाते हैं, ना सिर्फ आपको सब्जेक्ट सिखाते हैं बल्कि एक एक कॉन्सेप्ट का एप्लीकेशन भी बताते हैं। बट बच्चों अगर आपको हमारे सभी, सभी इनिशिएटिव से जुड़ना है तो जल्दी से Unacademy ऐप अपने फोन में इंस्टॉल करो and then access all our free initiative by unlocking them using this code. और देखो मेरी सारी स्पेशल क्लासेस आपको ना इस लिंक पे मिल जाने वाली हैं। यहाँ पे ओल्ड और न्यू सब मिलेगा, न्यू वाली दिखेंगी अपकमिंग के अंदर और ओल्ड में पीएसयू के क्वेश्चन, GATE के क्वेश्चन, प्रैक्टिस क्वेश्चन सब कुछ आपको मिलेगा। चलिए तो आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं बच्चों। The topic is what is a smart grid. ये smart grid क्या होती है, क्यों होती है, क्या बेनिफिट्स हैं, इस बारे में बात करेंगे। ऑब्वियसली बेटा शॉर्ट वीडियो के अंदर मैं बहुत डिटेल में तो नहीं जा सकता, बट आपको एक मैं ब्रीफ आइडिया इतना जरूर दे दूंगा कि आपका इंटरेस्ट कहीं ना कहीं, अगर आपको Power System अच्छा लगता है तो definitely you will feel interested about smart grid. अब सबसे पहले अगर डेफिनेशन की बात करें तो बेटा it is a network of self sufficient systems. Self sufficient system का क्या मतलब होता है सर? बेटा ऐसे सिस्टम ना जो अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार एनर्जी जनरेट कर लेते हैं। जैसे मान लो अगर मुझे अपने घर के अंदर एनर्जी चाहिए तो मैंने अगर अपने घर पे सोलर सेल लगा लिया और इतनी कैपेसिटी का लगा लिया जो मेरे पूरे घर को पावर अप कर दे रहा है, तो I am self sufficient system. इस टाइप के सेल्फ सफिशिएंट सिस्टम्स का नेटवर्क है, ठीक है। यहां पे पावर जनरेशन सोर्सेज जो अलग-अलग सोर्सेज हो सकते हैं, कन्वेंशनल और नॉन कन्वेंशनल, ठीक है, एंड इलेक्ट्रिकल ग्रिड Electrical grid that reduces the workforce and aims to offer safe, reliable, high quality, sustainable electricity to consumer organization alike. कहने का तात्पर्य क्या है? चलो sir self sustain, self sufficient system तो समझ आया, आगे क्या बात कही गई? आगे बेटा ये बोला गया कि आप ना हर तरह के पावर सोर्स को एक सिस्टम में जोड़ लो, भले ही वो बहुत छोटा सोर्स है, भले ही वो बहुत बड़ा सोर्स है, भले ही वो थर्मल पावर प्लांट है, भले ही वो विंड पावर प्लांट है, भले ही वो टाइडल पावर प्लांट है, आप इन सब का एक बढ़िया सा खिचड़ी पका के इंटरकनेक्टेड नेटवर्क बना लो बेटा। अब ये इंटरकनेक्टेड नेटवर्क जब बन गया, जब आपने सारे सोर्सेज स्मॉल स्केल से लेके लार्ज स्केल तक जोड़ दिए, तो अब ये काफी रिलायबल सिस्टम हो गया, क्योंकि कहीं भी पावर की रिक्वायरमेंट है तो you can draw power from one source and you can deliver it to the load at any other location बेटा। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट होता है smart grid का, दैट यहां पे हम लोग ना लोकलाइज नहीं कर रहे हैं चीजें। हम ये नहीं कह रहे हैं कि हमारे देश के अंदर ना कुछ ही लोकेशन ऐसी है जहां पावर जनरेट होगी, हम हर छोटे बड़े सोर्स को कंसीडर करके चल रहे हैं और उन सबको एक साथ जोड़ रहे हैं। जैसे देखो थर्मल पावर प्लांट हो गया, यहाँ पे सिटी एंड बिल्डिंग हो गया, सोलर पावर प्लांट हो गया, स्मार्ट हाउसेज हो गए। स्मार्ट हाउसेज माने जो कि अपनी इलेक्ट्रिसिटी खुद जनरेट करते हैं, wind power plant, electric vehicle, nuclear power plant, factories, सबको हमने बेटा एक ही सिस्टम पे डाल दिया, that is the smart grid. मतलब आप समझ रहे हो चीजों को एकदम ना नेक्स्ट लेवल स्केल कर दे रहे हैं। ऐसा नहीं है कि अभी भी हमारे पावर प्लांट कनेक्टेड नहीं है, अभी हमारे पावर प्लांट कनेक्टेड है, बट बेटा इस लेवल पे जब इंटरकनेक्शन हम लोग करते हैं, जब इस लेवल पे चीजें करते हैं, तो आप, आप समझ सकते हो किस लेवल पे हमारा सिस्टम बनेगा। अब भाई how is it different from the normal grid? बेटा सबसे पहले अभी हमारे पास क्या है, कुछ ही लार्ज पावर प्लांट हैं जो प्रोडक्शन कर रहे हैं पावर पावर का, लेकिन यहां पे बहुत सारे स्मॉल प्रोड्यूसर रहेंगे, जैसे विंड, सोलर, ठीक है, gas power plant, biogas power plant, ये सारी चीजें मिलकर के जनरेशन करेंगी कल को। यानी कि आपको ना डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ेगा सिर्फ हाइड्रो इलेक्ट्रिक, सिर्फ थर्मल, सिर्फ न्यूक्लियर पे, आप छोटे-छोटे प्लांट से भी एनर्जी ड्रॉ कर सकते हो। यहां बेटा ज्यादातर चीजें सेंट्रलाइज होती हैं कि एक जगह पावर जनरेट हो रही है और फिर वहां से चारों तरफ डिस्ट्रीब्यूट हो रही है। यहां पे बेटा जनरेशन भी मल्टीपल जगह होगी और डिस्ट्रीब्यूशन तो फिर होगा ही होगा मल्टीपल जगह, तो यानी you will have multiple generators और मल्टीपल प्लांट्स। यहां पे बेटा ज्यादा बड़ी-बड़ी पावर लाइन होती है, पाइपलाइन होती है। यहां पे बेटा छोटी-छोटी रीजनल लाइंस भी होंगी, छोटी-छोटी ट्रांसमिशन लाइन भी होंगी, नॉट नेसेसरीली हाई पावर। यानी ऐसा नहीं है जहां पे ज्यादा पावर जनरेट हो रही है वहीं से जाकर के डिस्ट्रीब्यूट करोगे, कहीं से कम पावर भी जनरेट हो रही है तो वहां से भी उठा लो और उसे सिस्टम के अंदर कनेक्ट कर दो। तो you don't necessarily need the high power lines only, आपके पास लो पावर लाइंस भी होने वाली हैं। डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है बेटा? टॉप टू बॉटम, यानी जनरेटर से गया सब स्टेशन, सब स्टेशन से डिस्ट्रीब्यूट हुआ लोड में, एक ही डायरेक्शन है, लेकिन यहाँ बाई डायरेक्शनल होगा। बाई डायरेक्शनल का मतलब क्या है भाई? अगर मान लो मेरा घर है, मेरे पास अगर एक्सेस पावर है तो आई कैन ऑल्सो डिलीवर, और मेरे पास अगर लेस पावर है तो I can also draw from the grid. तो इस तरह से ग्रिड में by directional power flow possible है। तो बेटा यहाँ पे कंज्यूमर क्या करता है? सिर्फ पे करता है, लेकिन यहाँ कंज्यूमर पार्टिसिपेट भी करेगा, क्योंकि जो कोई पावर जनरेट करेगा they can also sell that power to the power system, to the power grid, and they can also earn. अभी हम सिर्फ कंज्यूमर हैं, अभी हम सिर्फ कंज्यूम कर रहे हैं, प्रोड्यूस कुछ नहीं कर रहे। लेकिन smart grid पे सोचो, अगर हमारे कंज्यूमर एक्टिव पार्टिसिपेंट्स बन जाते हैं, वो भी पावर जनरेट करते हैं, तो हमारे देश की पावर की प्रॉब्लम किस लेवल तक सॉल्व हो सकती है। तो that is the vision with the smart grid बेटा, ये हमारा विजन है, इस विजन की तरफ हम लोग काम कर रहे हैं when we are going towards smart grid. अब आप समझ रहे हो, तो अगर Power System में हायर स्टडीज के लिए जाते हो, one of the, one of the best topics है बेटा। और smart grid प्रोजेक्ट की बात करें बेटा, पानीपत हरियाणा में चल रहा है, ठीक है, अंबाला में चल रहा है, सिलीगुड़ी, मानेसर, ठीक है, मानेसर गुड़गांव के पास है, मैं वहीं रहता था इसलिए पता है, आईआईटी कानपुर, अगरतला, गुवाहाटी, जीदी मेतला, पुडुचेरी, then Mysore and Naroda. तो बेटा यहाँ पे इतनी लोकेशन पे smart grid के ऊपर काम चल रहा है। एंड यू ऑल्सो बेटा as electrical engineer you should also be excited about this, and if possible you should also become a part of this revolution, you should also become a part of a project that can change the entire history of power systems in this country. तो बेटा that much powerful है ये प्रोजेक्ट, आप समझ रहे हो। तो दैट्स ऑल बेटा, मैं उम्मीद करता हूं आपको कुछ इंटरेस्ट जागा होगा smart grid की तरफ। और जो बच्चे GATE की तैयारी करके चाहे हायर स्टडीज या पीएसयू के लिए जाना चाहते हैं, मेरे साथ मशीन का कोर्स करें बेटा। डेली चार घंटे क्लास चल रही है, seven A M to nine A M, ten A M to twelve noon. इसके अलावा टू पी एम पे मैं स्पेशल क्लास करा रहा हूं और फाइव पी एम पे डाउट क्लियरिंग हो रहा है। तो ये सब चीजों का हिस्सा बनो, क्योंकि यहां से जो मैं आपको कोर्स कवरेज दे रहा हूं ना बेटा, हर एग्जाम क्रैक कर पाओगे। ऑलरेडी थाउजेंड क्वेश्चन हम कर चुके हैं मशीन में, थ्योरी, न्यूमेरिकल, हर चीज एक्सेप्शनली कर रहे हैं। और बेटा आपको अगर Unacademy आने में कोई फाइनेंशियल इशू है तो पंद्रह तारीख को कॉम्बैट होने वाला है, यहाँ पे आप लोग एनरोल कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, यूजिंग द कोड Ankit ESE, और फिर यहाँ पे फोड़ोगे तो you can even get hundred percent scholarship on Unacademy subscription.
और बेटा आपके लिए एक फ्री टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रही है, लेट्स क्रैक बार्क 2021। इसमें तीन टेस्ट हैं, फोर्टीन्थ को फॉर 20 क्वेश्चन, ट्वेंटी फर्स्ट को फॉर 20 क्वेश्चन एंड ट्वेंटी एट्थ को 100 क्वेश्चन का टेस्ट है। इसके लिए भी आप एनरोल कर सकते हो using the code Ankit E S E. ये मेरा बेटा Unacademy प्रोफाइल है, मुझे फॉलो कर लेना, मैसेज कर सकते हो। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है to stay connected to me. So thank you everybody. उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो यार लाइक करने में मत कतराना, लाइक जरूर किया करो, शेयर किया करो, स्टेटस लगाया करो इस तरह के सेशंस को, और सब्सक्राइब कर लो चैनल को अब तक नहीं किया, और वो बेल आइकन दब जाना चाहिए ताकि आपको नोटिफिकेशन आता रहे। बच्चों फिर मिलेंगे एपिसोड नंबर 43 के अंदर कुछ और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ, और आपकी तैयारी को, आपकी नॉलेज को ऐसे ही आगे बढ़ाएंगे। तब तक बच्चों ऐसे ही मचाते रहो, फोड़ते रहो। Let's crack it.